पानी हमेशा थोड़ा-थोड़ा गूंट-गूंट बरके बच्चों से सीख लीजे इसमें कुछ बुराई नहीं वह पानी थोड़ी गड़ी है इदर उदर गुमाईये फिर उतारे फिर बरिये फिर गुमाईये फिर उतारे बहुत अच्छी एक्सरसाइज है इसके तीन फाइदेतों मैं तक्काल गता देता हूँ अगर आप सिप करके पानी पी रहे हैं तो मैं आपको जो चाहें उतने रुपए के स्टाम पेपर पे एक सेंटेंस लिखके देता हूँ हजार रुपए का स्टाम पेपर हो या दस हजार का या एक लाग का अगर जो भी जिन्दगी में सिप करके पानी पीएगा मेरी गारंटी है मेरी नहीं आईरुवेट की गारंटी है कि जिन्दगी में कभी भी उसको मोटा पा नहीं आ सकता ओबेसिटी कभी भी वजन नहीं बढ़ेगा जितना होना चाहिए जिन्द वीवर उतना ही वजन रहेगा अगर पानी सिप करके पी रहे हैं तो आप इसका उल्टा प्रश्ण पूच सकते हैं जो वजन बढ़ गया है तो तो बिल्कुल आश्वस्त रहिए आप सिप करके पानी पी लिजे छे से साथ महिने में दस किलो वजन आपका घट जाएगा अगर बढ़ गया है तो फिर आप बोलेगे जो उससे जादा घट गया तो नहीं घटेगा उसकी चिंता बद करिए जितना बढ़ा हुआ है उतना ही घटेगा घटने के बाद इस्तिर हो जाएगा सिप करके पानी पीने की आदद डालेगे दूसरा फाइदा क्या होगा अभी कन से ही आप देखेंगे अगर सिप करके पानी पीने की आदद आपने डाली तो ये जो गुड़गे का दर्द है गुटने का दर्द साथ दिल लगातार आप सुप करके पानी पी लीजे ये दर्द 25 तका आपका कम हो जाए और ये जो एडी का दर्द है एंकल जॉइंस का पेन ये तो साथ दिन में 100 तका खतम हो जाए और ये जो जॉइंस में पेन आपको होता है ये 25 से 30 कका 7 दिन में कम हो जाए और सवेरे सवेरे सोकर उठते ही जिनको सिरदर्द होता है चक्कर आते हैं कमजोरी महसूस होती है ये 7 दिन में तीनों ही गायवो जाए चक्कर आना, सिरदर्द होना कमजोरी महसूस हो पानी पीना है सिप करके पीना, थोड़ा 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 गूब गूब दर के पान के